Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे दोस्तों आज सुप्रीम कोर्ट में हुए सुनवाई की बिहार शिक्षक भर्ती के संबंध में, और फिर कट ऑफ पर डिस्कस करेंगे क्योंकि बीएड की अब बहुत ही ज़्यादा मुश्किलें बढ़ गई हैं प्राइमरी में। आज बिहार सरकार गई हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, एसएलपी पर सुनवाई थी। सुप्रीम कोर्ट से बीएड छात्रों को राहत नहीं मिली है। काफ़ी छात्र कंफ्यूज हैं कि आज क्या हुआ, क्यों बिहार सरकार ने केस वापस ले लिया, तेरह अक्टूबर को जो डेट मिला है उसका क्या मतलब है। तो बस आप दो मिनट वीडियो देखिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। यहाँ पर दोस्तों आज जो सुनवाई थी इसमें बिहार शिक्षा विभाग गया हुआ था बीएड का मामला लेकर। वो चाहते थे कि बीएड को प्राइमरी में मौका मिल जाए, क्योंकि उनका नोटिफिकेशन पहले आया था 11 अगस्त के, ठीक है। इसमें बीएड के जो छात्र हैं वो भी आईए के थ्रू कनेक्ट हो गए थे, बीटीसी वाले छात्र भी आईए के थ्रू कनेक्ट हो गए थे, तो इनके भी वकील कोर्ट में मौजूद थे। यहाँ पर दोस्तों हुआ ये कि जब बिहार सरकार का पक्ष सुना सुप्रीम कोर्ट ने, तो कोर्ट ने कहा जब ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर इसमें आ चुका है, डबल बेंच से जब ये मामला निस्तारित हो चुका है, तो फिर आज डबल बेंच में दोबारा इसकी सुनवाई का कोई मतलब नहीं बनता है। और 28 अगस्त वाले मामले में ट्रिपल बेंच से ऑर्डर आया था और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 11 अगस्त वाला फैसला बिहार सरकार माने, उसको लागू करे। तो हर जगह जो प्राथमिकता है वो 11 अगस्त वाले ऑर्डर की ही है, वही आज भी देखने को मिला। और इसके बाद आज जो जज साहब थे उन्होंने कहा कि इस बेंच में इस मामले को सुनवाई का कोई औचित्य नहीं बनता है, या तो आप अपने इस केस को दूसरे बेंच में ट्रांसफ़र करा लीजिए हायर बेंच में, या फिर आप अपनी याचिका को वापस ले सकते हैं। ये जो मामला है दोस्तों, फिर ये उसी बेंच में जाने वाला था जहां से 11 अगस्त का फैसला आया था सुधांशु धूलिया जी के बेंच में। तो इसमें बिहार सरकार ने यह फैसला लिया कि उन्होंने याचिका अपनी वापस ले ली, सुप्रीम कोर्ट से एसएलपी को वापस ले लिया है फिलहाल बिहार सरकार ने, आप ये समझिए, ठीक है। अब ये आगे क्या करेंगे अब इनके ऊपर है, हो सकता है फिर कोई दूसरी याचिका दायर की जाए, क्योंकि उन्होंने पूछा कि क्या हम फिर कोई दूसरी याचिका डाल सकते हैं, तो इस पर उनको कहा गया है कि दूसरी याचिका आप डाल सकते हैं। तो इस पर यही खबर आ रही है कि अब एसएलपी में बदलाव के साथ दूसरी याचिका डालेगी बिहार सरकार। अब डालेगी नहीं डालेगी ये तो बात की बात है, उन्होंने बस ये इतना पूछा था, ठीक है। और जब कोर्ट ने ये कहा कि हम इस मामले को दूसरी बेंच में ट्रांसफ़र करेंगे, यहाँ पर इसका कोई सुनवाई नहीं हो सकती, तो इस पर सरकार ने अपनी याचिका को वापस ले लिया। याचिका को वापस क्यों लिया, ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी बस एक दो दिनों के अंदर कि सरकार अब आगे क्या करेगी, क्या वो 11 अगस्त वाले फैसले को मानते हुए रिजल्ट जारी करेंगे डीएलएड का, या फिर अभी आगे ये और अपील करेंगे, ठीक है। तो आप पूरा मामला ये समझ गए। और यदि 11 अगस्त वाले बेंच में ये मामला दोबारा जाता है तो आपको पता ही है कि वहाँ से क्या होगा, क्योंकि सेम यही मामला लेकर राज्य सरकार पटना हाईकोर्ट में भी गई थी, पटना हाईकोर्ट ने याचिका को खारिज कर दिया था। आज छात्र कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में कि याचिका खारिज नहीं हुई है, सरकार ने अपना एसएलपी वापस लिया है। बात दोस्तों घुमा फिरा कर वही हुआ, सरकार ने अपना याचिका वापस लिया यानी कि मामला खारिज हो गया। तो इसमें आप बहुत ज़्यादा परेशान मत होइए, पटना हाईकोर्ट ने ऑलरेडी खारिज कर दिया था, ठीक है, तो क्लैरिफिकेशन को लेकर कोई भी सुनवाई आज नहीं हुई, क्योंकि यहाँ पर आर्टिकल 32 का मामला है, फंडामेंटल राइट का मामला है। हालांकि इन सब मुद्दों पर कोई बात हुई ही नहीं, क्योंकि उन्होंने कहा कि जब डबल बेंच से फैसला हो चुका है और 28 अगस्त वाला ट्रिपल बेंच से ये ऑर्डर आ चुका है तो हम इस पर सुनवाई नहीं कर सकते। ठीक है, अब देखना होगा बिहार सरकार का अगला कदम क्या होता है। और जो 13 अक्टूबर वाली खबर है, इस पर भी मैं आपको बता दूं, वो डेट है जहां पर बीएड के जो छात्र हैं उन्होंने जो रिट लगाई थी उनका रिट एक्सेप्ट हुआ है और ये एक बिल्कुल फ्रेश केस है। तो ऐसे तो कोई भी रिट लगा सकता है, उन्होंने भी रिट लगाया है। प्रशांत भूषण जी काफ़ी सीनियर वकील हैं, उनको उन्होंने हायर किया हुआ है। तो इस मामले की सुनवाई होगी बिल्कुल एज अ फ्रेश केस। लेकिन जो बड़ा मामला था, जो बिहार सरकार की एसएलपी थी, उसको सरकार ने वापस लिया है। आप इस बात को समझिए। तो फिलहाल डीएलएड की जीत आप कह सकते हैं, डीएलएड जीता हुआ है और बीएड छात्रों को कहीं से भी कोई राहत मिलती हुई फ़िलहाल दिख नहीं रहा है। तो हमारा अब ये मानना है कि बिहार सरकार को अब रिजल्ट जारी करना चाहिए डीएलएड के छात्रों के साथ, क्योंकि उनका ही अब वन टू फाइव में हक है। लगातार आप देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से यही आदेश आ रहा है कि वन टू फाइव में बीएड अब एलिजिबल नहीं रहा। तो बिहार सरकार को भी अब भर्ती को न फंसाते हुए इस मामले को क्लियर करने की ज़रूरत है। बाकी देखना होगा वो क्या करते हैं, फाइनल फैसला तो बिहार सरकार को अब लेना है। जो भी अपडेट होगी आपको मैं सूचना दूंगा। फिलहाल हम ये मानकर चलते हैं अब फाइनली कि बीएड प्राइमरी से बाहर हो चुका है और यदि ऐसा हुआ सिर्फ डीएलएड इस भर्ती में रहा तो कितने नंबर पर छात्रों को नौकरी मिल सकती है, उनका चयन हो सकता है। ठीक है, तो अब हम लोग आते हैं अपने मेन मुद्दे पर। अस्सी हज़ार के लगभग सीटें हैं, आपको पता ही है प्राइमरी में बहुत ही अच्छी खासी सीट है। ठीक है, seventy nine thousand nine hundred forty three. अब यहाँ पर दोस्तों जो कट ऑफ है वो ज़्यादा अब नहीं जाएगा, ये तो क्लियर हो गया, क्योंकि बीएड के संबंध में आपने देखा ही कि आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ। डीएलएड के छात्र बहुत ज़्यादा नहीं हैं और टोटल सात लाख अड़तालीस हज़ार यानी कि लगभग साढ़े सात लाख छात्रों ने फॉर्म भरा था। इसमें खबर है कि तीन लाख नब्बे हज़ार बीएड के छात्र हैं, यानी कि बीएड ज़्यादा है इस भर्ती में, डीएलएड कम है। टोटल जो परीक्षा देने वाले छात्रों की संख्या है, ये हमें खबर मिली थी न्यूज़पेपर के माध्यम से अलग अलग आंकड़ों में कि पाँच लाख चौबीस हज़ार छात्रों ने परीक्षा दिया था। इसमें यदि हम माने कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट बीएड और डीएलएड है, इसका मतलब हुआ कि दो लाख बासठ हज़ार बीएड और दो लाख बासठ हज़ार डीएलएड। तो बीएड यदि बाहर हो रहा है तो सीधे सीधे दो लाख बासठ हज़ार भर्ती से बाहर हो गए। दो लाख बासठ हज़ार एक बहुत बड़ी संख्या होती है। ठीक है, तो अब सिर्फ दो लाख बासठ हज़ार ही बचे डीएलएड वाले छात्र। इसमें भी सीटेट अपीयरिंग है, इसमें भी डीएलएड अपीयरिंग है। तो जो लोग डीएलएड में फेल हो गए या एक आध बैक लग गया किसी सब्जेक्ट में, या फिर सीटेट का रिजल्ट आपने देखा है किस प्रकार से बना था, और अदर स्टेट को सीटेट में नब्बे नंबर चाहिए, तो अदर स्टेट का भी कट ऑफ बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा, क्योंकि अपीयरिंग में काफ़ी कम बच्चों का नब्बे नंबर आया है, रिजल्ट काफ़ी कम बना था इस बार, आपने देखा ही था। इसी बीच एक और अपडेट निकल कर आई है कि यदि किसी भी रिजर्व कैटेगरी की जो महिला की सीटें हैं, ठीक है, यदि वो सीटें खाली रहती हैं तो उस सीट को उसी कैटेगरी के पुरुष छात्र से भर दिया जाएगा। ठीक है, ये बहुत ही अच्छा फैसला किया गया है और इसकी वजह से जो कट ऑफ है वो पुरुषों का भी ज़्यादा हाई नहीं जाएगा। सेम यही चीज़ यहाँ पर भी होगा अनारक्षित महिला वाली और अनारक्षित वाली सीटों पर। यदि अनारक्षित महिला की सीट नहीं भरी तो यहाँ वाले जो छात्र होंगे पुरुष, उनको यहाँ पर एडजस्ट किया जाएगा।
समझ गए आप। और ये जो आरक्षित सीट है इस पर अदर स्टेट के सभी छात्र जो पुरुष हैं और बिहार के सामान्य वर्ग के पुरुष छात्र यहाँ पर आएंगे, और अदर स्टेट की सभी महिलाएं और महिला जो बिहार की हैं सामान्य वर्ग की वो यहाँ पर आएंगी। तो महिलाएं इस वाली सीट पर आ रही हैं, अदर स्टेट वाली भी, तो इससे फ़ायदा होगा कि जो पुरुष और महिला दोनों का कट ऑफ है यूआर वाला, ये बहुत ज़्यादा आगे नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये आप समझिएगा। बाकी मैंने बहुत पहले बताया था और आज भी वही बात कह रहा हूँ, यदि बीएड बाहर हो जाता है, जो कि आज लग भी रहा है, तो कट ऑफ पचपन से ज़्यादा नहीं जाएगा, हाईएस्ट है ये, ठीक है। बाकी लोगों को कहने दीजिए पचपन साठ पैंसठ सत्तर पचहत्तर कुछ नहीं होने वाला है, पचपन मैक्सिमम है। और मेरा जो मानना है, हमारा जो आकलन है, जो काफ़ी हमने रिसर्च किया, बहुत सारे बच्चों से बात की, उनके ओएमआर देखे, रिज़ल्ट देखे, तो इस पर हम ये नतीजे पर पहुँचे हैं कि जो कट ऑफ है मेल का, ठीक है, यूआर कैटेगरी का, जिसका कट ऑफ सबसे ज़्यादा जाएगा, पचास से पचपन के बीच में कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है। बाकी जो रिजर्व कैटेगरी है बिहार की, कोई भी कैटेगरी हो रिजर्व कैटेगरी, यदि आप सिर्फ अपने क्वालिफाइंग मार्क्स को पार कर रहे हैं तो आप बस मान कर चलिए कि आपकी नौकरी यहाँ पर तय है, ठीक है। एक दो नंबर एक्स्ट्रा है तो आप बहुत ही बेहतर स्थिति में हैं, हंड्रेड परसेंट अपने आप को सेफ समझिए, ठीक है। और जो अनरिजर्व वाले छात्र हैं ये भी बहुत ज़्यादा परेशान ना हो, यदि आपके सिर्फ अड़तालीस ही आ रहे हैं, अड़तालीस प्लस आ रहे हैं, तो भी अभी आप होप बनाए रखें, उम्मीद बनाए रखें, क्योंकि कट ऑफ को कम करने की बात चल रही है, तो कम से कम जो क्वालिफाई हो रहा है वो तो अपने आप को फिलहाल सेफ समझ ही सकता है। रिजल्ट भी जल्द आने की खबर है, सोलह अक्टूबर तक रिजल्ट आ जाएगा, कम से कम उच्च माध्यमिक और माध्यमिक का तो आ ही जाएगा। प्राइमरी को लेकर सरकार फैसला करेगी कि आगे उनको अभी फ़िलहाल क्या करना है, पहले उच्च माध्यमिक का रिजल्ट आएगा, फिर माध्यमिक का, उसके बाद प्राइमरी का, सब कुछ ठीक रहा तो पंद्रह सोलह अक्टूबर तक प्राइमरी का भी रिजल्ट आ सकता है। यहाँ पर देखिए बिल्कुल कल की ये अपडेट है, न्यूनतम अर्हता में छूट मिल सकती है, इस पर विचार हो रहा है, क्योंकि सरकार को भी डर था कहीं बीएड बाहर ना हो जाए। बीएड बाहर होता है छात्रों की संख्या कम हो जाएगी, ऐसे में न्यूनतम अर्हता में छूट देना पड़ सकता है, क्योंकि पचहत्तर परसेंट कम से कम सीटों को भरने का वादा कर चुकी है बिहार सरकार। तो जब न्यूनतम अर्हता में छूट की बात हो रही है तो कम से कम जो क्वालिफाइंग है वो तो अपने आप को सेफ समझे ही समझे, ठीक है। सामान्य वर्ग के लिए चालीस परसेंट नंबर चाहिए, यानी कि कम से कम अड़तालीस नंबर पास है, तो यदि आप अड़तालीस है इसके ऊपर हैं तो फिलहाल परेशान ना हो। बाकी यदि एक दो परसेंट तीन परसेंट की छूट मिलती है तो फिर जो एक दो नंबर से रुक रहे हैं छात्र, इनके लिए भी फ़ायदा हो जाएगा। जरूरी नहीं है कि पाँच परसेंट या पाँच नंबर का ही छूट मिले, क्योंकि जितनी सीटें भरनी है उसके लिए अब जितना इनको कट ऑफ को डाउन करना पड़े उतना ही किया जाएगा। माध्यमिक उच्च माध्यमिक में तो हंड्रेड परसेंट कट ऑफ कम होगा, वहाँ पर ज़्यादा भी हो सकता है। प्राइमरी में देखना होगा होता है या नहीं होता है, होता है तो कितना परसेंट होता है। फिलहाल आपकी मांग ये होनी चाहिए कि बिहार सरकार जल्द से जल्द रिजल्ट जारी करे डीएलएड छात्रों के साथ। आप शिक्षा मंत्री से मिलिए, उनको ज्ञापन दीजिए, बिहार के जो अधिकारी हैं, जो मंत्री हैं, उनसे मिलिए और रिजल्ट को जारी करवाने की मांग करिए, और हंड्रेड परसेंट सीटों पर रिजल्ट की मांग होनी चाहिए।
क्योंकि अगली कोई भर्ती तो आ नहीं रही है प्राइमरी की, जो भर्ती है बस यही है। तो जो सीटें खाली रह जाएंगी आखिर ये सीटें भरेंगी कैसे, आखिर बच्चों को फिर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिलेगा कैसे, तो इसका भी ध्यान रखना है। तो हंड्रेड परसेंट सीटों पर नौकरी मिलनी चाहिए। बाकी इसके लिए अब जो भी मार्क्स आए, जो भी अर्हता में छूट देना पड़े, हालांकि बीपीएससी ने एग्जाम कराया है, परीक्षा की भी एक गरिमा होती है, बहुत कम कट ऑफ तो नहीं किया जा सकता है, फिर भी मांग होनी चाहिए शत प्रतिशत सीटों को भरने का, क्योंकि जब बच्चे यही हैं तो आप क्या करेंगे, कहाँ से आप दूसरे ग्रह से तो बच्चों को लाएंगे नहीं। यदि कट ऑफ कम जा रहा है तो इसमें शिक्षा विभाग का ही दोष है कि आपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाया नहीं, उनको तैयार नहीं किया, उनको इस लेवल पर आपने शिक्षा नहीं दी कि वो बेहतर मार्क्स ला सकें। तो जो है आपको इसी में से सेलेक्ट करना पड़ेगा। इनको ट्रेनिंग दीजिए, इनको बेहतर बनाइए ताकि भविष्य में ये अच्छे शिक्षक बनकर बिहार के नौनिहालों की सेवा कर सकें। बाकी आगे जो भी अपडेट्स, जो भी सूचना होगी, समय समय पर आपको जानकारी दिया जाएगा। फिलहाल आप लोग डीवी की तैयारी करें, जो भी अपडेट निकलती है मैं आपको बताऊँगा। बने रहें हमारे साथ, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.